हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये एक मैट्रिक्स प्रिंट कराया गया है, जो कि पिछले कई वीडियो में ही करा रहे हैं। लेकिन इसमें आप कुछ अलग देख रहे होंगे कि पहला रो जो है हमारा कोई भी नंबर है, स्पेसिफिक मतलब कोई भी रैंडम नंबर है, और बाकी के जो रो हैं दोनों वो एक से ऊपर या नीचे नहीं जा रहे हैं। मतलब कि ये स्पेसिफिक नंबर डिफाइन कर दिए गए हैं और ये चेंज नहीं हो रहे हैं। ऊपर के नंबर तो चेंज हो रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं हम कई बार प्रोग्राम को रन करा रहे हैं तो ऊपर के नंबर तो चेंज हो रहे हैं, मतलब फर्स्ट रो के, और सेकंड रो और थर्ड रो के कभी चेंज नहीं हो रहे हैं। तो आज हम इस तरह का मैट्रिक्स प्रिंट कराने वाले हैं। ये कोई मैट्रिक्स का टाइप नहीं है, ये हम सोचे कि इस तरह से एक मैट्रिक्स भी बनाया जा सकता है, लॉजिक लगाकर इस तरह से भी आप मैट्रिक्स को प्रिंट करा सकते हैं। तो ये सिर्फ अपने लिए है, मतलब ऐसा नहीं सोचिएगा कि ये भी कोई मैट्रिक्स का टाइप हो गया है तो अब हम ये पढ़े ही नहीं है तो कैसे बनाएं, ऐसा कुछ नहीं है। आप इस तरह से बना सकते हैं। आप इसमें और भी कुछ एडिट करके और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे सिर्फ कॉलम्स को कर सकते हैं, या कोई भी स्पेसिफिक रो को आप जो है वन कर सकते हैं या जीरो कर सकते हैं, जो भी आप नंबर डिफाइन करें वो कर सकते हैं। तो इस तरह के लॉजिक आप लगा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि किस तरह से हम फर्स्ट रो को जो है छोड़कर और बाकी सभी रो को हम जो है कोई भी स्पेसिफिक नंबर, जो भी हम नंबर डिफाइन करें वो प्रिंट करा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से लॉजिक को लगाया जाता है और ऐसे मैट्रिक्स को प्रिंट कराया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर हेडर फाइल लिख लेंगे। हेडर फाइल में हमारा वही होगा हर बार की तरह, hash include studio dot H, और यहाँ पर हमें रैंडम फंक्शन का यूज करना है, तो यहाँ पर टाइम डॉट एच भी हेडर फाइल का यूज कर लेंगे, क्योंकि इसमें टाइम का यूज करना होता है। और यहाँ पर इंट मेन, यहाँ पर हम वेरिएबल बनाएंगे। सबसे पहले एक matrix data matrix data types का, मतलब इंटीजर डेटा टाइप्स का एक मैट्रिक्स नाम का वेरिएबल बनाएंगे। और यहाँ पर कुछ वेरिएबल हम बनाएंगे ए बी और सी। सी का वैसे यूज नहीं होगा लेकिन बना लेते हैं, अगर मान लीजिए कभी यूज हो भी गया तो यूज कर लेंगे, नहीं हुआ तो छोड़ देंगे। A is equal to zero, A less than two by two का बनाना है, A less than two, A plus plus. फिर यहाँ पर For loop स्टार्ट करेंगे, B is equal to zero, B less than two, B plus plus.
और यहाँ पर हम रैंडम फंक्शन का यूज़ करेंगे, मैट्रिक्स ए और B is equal to random function percentage और यहाँ पर नंबर कोई कोई भी नंबर जहाँ से जहाँ तक आपको लेकर जाना है, नाइन तक हमें लेकर जाना है, ज़ीरो से नाइन तक, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हम इफ कंडीशन लगाएंगे, if A is equal to if A greater than zero then क्या हो कि हमारा जो मैट मैट्रिक्स जो ए और हम बी बनाए हैं वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए, या कोई भी एक स्पेसिफिक नंबर हो जाए जो भी हम यहाँ पर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा एक रो कुछ रैंडम नंबर आएगा और बाकी सभी बिना रैंडम नंबर के। फिर से हम यहाँ पर For loop स्टार्ट करना होगा। अब ये तो डाटा स्टोर हुआ है यहाँ पर, अब हमें प्रिंट कराना है। तो is equal to zero, A less than two, A plus plus. फिर यहाँ पर For loop स्टार्ट करेंगे, B is equal to zero, B less than two, B plus plus, ठीक है जी। यहाँ पर अब हम लिख लिए हैं सब, मतलब डाटा को स्टोर कर लिए हैं। अब हमें प्रिंट करना है, For loop भी चला दिए, यहाँ पर प्रिंट एफ लगाएंगे, परसेंट डी स्पेस जो हम मैट पर जो वैल्यू स्टोर किए हैं, यहाँ पर ए और यहाँ पर बी, इन दोनों को प्रिंट भी कर दिए। और यहाँ पर क्या करेंगे कि एक प्रिंटफ लगाएंगे, बैक स्लैश एन। ये सब प्रोग्राम तो आप जानते ही हैं, मतलब ऊपर का एक छोटा सा लॉजिक देखना था कि इस तरह से हम एक रो के बाद सभी नंबर, सभी एलिमेंट्स को अलग कर, सेम कर सकते हैं या अलग अलग कर सकते हैं, जैसे भी आप करना चाहें वैसे कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा प्रोग्राम कंप्लीट पूरा। अब हम इसे रन कराते हैं। रन कराने के बाद हमारा आउटपुट आएगा। तो इस तरह से देख सकते हैं हमारा आउटपुट क्या आ रहा है। ऊपर का तो कोई भी वैल्यू है, मतलब रैंडम नंबर जनरेट किए हैं और रैंडम नंबर कोई भी वैल्यू आएगा, ये तो है। लेकिन नीचे का क्या है कि वो सिर्फ और सिर्फ जीरो ही आएगा, नीचे का रैंडम वैल्यू नहीं होगा। यहाँ पर हम बार बार रन करा रहे हैं और बार बार एक ही वैल्यू आ रहा था, यानी कि इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पर एस रैंड फंक्शन का यूज़ नहीं किए हैं और अब हो गया। तो अब हमारा बार बार एक ही तरह का वैल्यू नहीं आना चाहिए। F9 देखिए हर बार अब वैल्यू चेंज होगा ऊपर का, ऊपर के रो का, लेकिन नीचे के रो का बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। यहाँ पर आप अपनी तरफ से भी कोई नंबर दे सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर जीरो लिखे हैं तो आप जीरो को हटाकर कुछ और लिख सकते हैं, जैसे कि वन कर देते हैं। तो अब नीचे का जो भी है रो, नीचे के जितने भी रो होंगे, जैसे कि टू बाई टू का बनाइएगा या फिर थ्री बाई थ्री का बनाइएगा, अगर यही लॉजिक सेम लॉजिक लगाइएगा तो सिर्फ एक रो हमारा जो है कोई भी रैंडम नंबर होगा और उसके बाद जितने भी रो आएंगे वो सभी के सभी एक ही नंबर होगा जो आप इस प्रोग्राम में बताएंगे कि हाँ इसका वैल्यू वन होना चाहिए या जीरो होना चाहिए या कुछ भी होना चाहिए, वो होगा। तो इस तरह से हम मैट्रिक्स को बनाते हैं। ये आपको पता भी, ये भी आपको पता है कि मतलब ये कोई टाइप्स नहीं है, हम इस तरह से बताए हैं कि मतलब आप इस तरह से भी प्रोग्राम बना सकते हैं। और अगर मान लीजिए ऊपर के वैल्यू को चाहिए आपको, जैसे नीचे का वैल्यू तक तो ठीक है, अगर मान लीजिए आपके ऊपर को वैल्यू मतलब पहला रो, जैसे कि नीचे के वैल्यू को छोड़कर, जैसे कि टू बाई टू का बनाए हैं हम, तो हम चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि हमारा पहला रो है जो वो जीरो हो जाए और दूसरा रो हो वो हमारा कोई भी रैंडम नंबर हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए भी क्या करेंगे कि हम हमें यहाँ पर फिर इक्वल रखना पड़ेगा, जैसे कि ए इक्वल टू जीरो। जैसे कि पहला रो अगर मान लीजिए हमें प्रिंट कराना है कोई भी एक स्पेसिफिक नंबर, तो हमें ए इक्वल टू जीरो करना होगा, क्योंकि कोई भी पहला रो होता है वो जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो इसमें अब ऊपर का जो रो होगा वो हमारा जीरो होगा, अरे वन होगा, या फिर जो भी आप यहाँ पर नंबर लिखिएगा वो हमारा प्रिंट होगा, और नीचे का जो है वो रैंडम नंबर जनरेट होगा वो अपना वैल्यू देगा, ठीक है। और अगर मान लीजिए इसी तरह से कई सारे इसमें हैं तो आपको इसमें ध्यान देना होगा। जैसे कि मान लीजिए कोई भी रो है, जैसे थ्री बाई थ्री का बनाया है, ठीक है, तो आपको इसमें दो चाहिए तो यहाँ पर दो को लिख सकते हैं, या फिर उसके लिए भी कोई लॉजिक लगा दीजिएगा, मतलब छोटा सा कि एक वेरिएबल रखकर और इस वेरिएबल से हमारा छोटा ही और उस वेरिएबल का जो है आपका मैट्रिक्स में जितने भी रो होंगे उससे एक माइनस करके वैल्यू रहेगा। तो इस तरह से भी हो सकता है। अब इसे ट्राई कीजिएगा, इसमें कुछ खराबी तो है नहीं, ऊपर का हो नीचे का हो या साइड का हो, जैसे कि कॉलम्स हो, जैसे कि कॉलम्स एक तरफ किसी कोई और नंबर है और दूसरी तरफ रैंडम नंबर जनरेट हो रहा है, इस तरह से आप बना सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम देखते हैं।